कोई भी काम करने से पहले एक बार जरूर सोच लेना चाहिए एक युवक ने विवाह के दो साल बाद परदेश जाकर व्यापार करने की इच्छा पिता से कही पिता ने स्वीकृती दी तो वह अपनी गर्भावती पतनी को माँ बाप के जिम में छोड़ कर व्यापार करने चला गया परदेश में मेहनत से बहुत धन कमाया और वह धनी सेख बन गया सत्रा साल धन कमाने में बीट गए तो संतुष्टी हुई और वापस घर लोटने की इच्छा हुई पतनी को पत्र लिख कर आने की सूचना दी और जहाज में बैठ गया उसे जहाज में एक व्यक्ति मिला जो दुखी मन से बैठा था सेख ने उसकी उदासी का कारण पूछा तो उसने बताया कि इस देश में ग्यान की कोई केंद्र नहीं है मैं यहां ग्यान के सूट्र बेचने आया था पर कोई लेने को तयार नहीं है सेथ ने सोचा इस देश में मैंने बहुत धन कमाया है और यह मेरी कर्म भूमी है इसका मान रखना चाहिए उसने ग्यान के सूत्र खरीदने की इच्छा जताई उस व्यक्ति ने कहा मेरे हर ग्यान सूत्र की कीमत पांच सो स्वर्न मुद्राएं है सेथ को सौधा तो महंगा लग रहा था लेकिन कर्म भूमी का मान रखने के लिए पांच सो स्वर्न मुद्राएं दे दी व्यक्ति ने ग्यान का पहला सूत्र गया कोई वी कार्य करने से पहले दो मिनट रूप कर सोच लेना सेथ ने सूत्र अपनी किताब में लिख लिया उसने सोचा इतने सालों बाद घर लोटा हूँ तो क्यों ना चुपके से बिनाख हबर दिये सीधे पत्नी के पास पहुँच कर उसे उपहार दूँ घर के द्वार पालों को मौन रहने का इशारा करके सीधे अपने पत्नी के कक्ष में गया तो वहां का नजारा देखकर उसके पावों के नीचे की जमीन खिसत गई पलंग पर उसकी पत्नी के पास एक युवक्त सोया हुआ था अत्यंत प्रोध में सोचने लगा कि मैं पर्देश में भी इसकी चिंता करता रहा और ये यहां अन्य पुरुष के साथ है दोनों को जिन्दा नहीं चोलूगा प्रोध में तलवार निकाल ली वार करने ही जा रहा था कि उतने मेही उसे पांच सो स्वर्न मुद्राओं से प्राप्त ग्यान सूत्र याद आया कि कोई भी कार्य करने से पहले दो मिनत सोच लेना सोचने के लिए रूका तलवार पीछे खीची तो एक बर्तन से टक्रा गई बर्तन गिरा तो पतनी की नींद खुल गई जैसे ही उसकी नजर अपने पती पर पड़ी वह खुश हो गई और बोली आपके बिना जीवन सूना सूना था इंतजार में इतने वर्ष कैसे निकाले यह मैं ही जानती हूँ सेट तो पलंग पर सोए पुरुष को देख कर कुपित था पतनी ने यूवक को उठाने के लिए कहा बेटा जाग तेरे पता आए है यूवक उठकर जैसे ही पता को प्रनाम करने जुका माथे की पगली गिर गई उसके लंबे बाल बिखर गए सेट की पतनी ने कहा स्वामी ये आपकी बेटी है पता के बिना इसके मान को कोई आंच ना आए इसलिए मैंने इसे बच्पन से ही कुत्र के समान ही पालन पोशन और संफकार दिये है ये सुनकर सेट की आंखों से आंसु निकलने लगे पतनी और बेटी को गले लगा कर सोचने लगा कि यदि आज मैंने उस ग्यान सूत्र को नहीं अपनाया होता तो जल्बाजी में कितना अनर्थ हो जाता ग्यान का ये सूत्र उस दिन तो मुझे महंगा लग रहा था लेकिन ऐसे सूत्र के लिए तो पांच सो स्वर्न मुद्राएं बहुत कम है कोई भी काम करने से पहले दो मिनत सोच लेना चाहिए कहानी सुनने के लिए धन्यवाद